केंद्रीय चयन परिषद के द्वारा सिपाही भर्ती की कल परीक्षा ली गई। परीक्षा हालांकि कई जिलों में शांतिपूर्वक हुई, लेकिन परीक्षा को लेकर जिस तरीके से एक बड़ा गैंग सक्रिय था, सेटिंग कराने को लेकर पुलिस ने हालांकि उसका पहले ही खुलासा किया, लेकिन लगभग 125 से अधिक सॉल्वर मुन्ना भाई पूरे बिहार में पकड़े गए हैं। हम इस समय केंद्रीय चयन पर्षद सिपाही भर्ती परीक्षा ऑफिस के सामने, यहीं से ये पूरा परीक्षा कंडक्ट हो रहा है। और हम आपको एक नज़ारा और दिखाते हैं कि जिलों से जो ओ एम आर सीट है वो ओ एम आर सीट देखिए आनी शुरू हो गई है। कई जिलों से ओ एम आर सीट आई है, उनमें सुरक्षा के बीच यहाँ देख सकते हैं भारी संख्या में जो सुरक्षा बल है वो ले, भारी संख्या में जो सुरक्षा बल है वो लेकर के ओ एम आर सीट आए हैं, जिनमें से कई जिले हैं, जमुई है, किशनगंज है, कह सकते हैं कि मोतिहारी है, आरा है। तो ओ एम आर सीट आने के बाद ये सभी ओ एम आर सीट में कह सकते हैं कि केंद्रीय चयन परिषद के अंदर चला गया है और जाएगा। और उसके बाद कह सकते हैं वहाँ से देखिए ये वही ओ एम आर सीट है इसमें, और जाने के बाद फिर यहाँ जांच होगी, कह सकते हैं कि इसकी पूरी तरीके से कंप्यूटर से जांच होगी और फिर उसका रिजल्ट है। लेकिन इस परीक्षा पर कई सवाल भी उठ रहे हैं। सवाल पहला यह है कि क्या आ, कह सकते हैं कि जो सेटर थे, जो नक्सली थे, वो अपने इसमें कामयाब नहीं हो पाए, क्योंकि भारी संख्या में उनकी गिरफ्तारी हुई है, तो ये एक बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल है कि कल कंकड़बाग से जिस तरीके से कुछ लोग आंसर की के साथ पकड़े गए, आखिर उसकी सत्यता क्या है? क्या पूरे मामले में केंद्रीय चयन परिषद क्या कर रहा है और केंद्रीय चयन परिषद का उस मामले में क्या कहना है? लेकिन कहीं ना कहीं कह सकते हैं सॉल्वर गैंग ने एक इस परीक्षा में बड़े सेंध लगाने की कोशिश की। हालांकि पुलिस की तत्परता से वो सेंध तो कह सकते हैं कि नाकामयाब हो गई है, लेकिन भारी संख्या में फिर भी लगभग डेढ़ सौ से के आसपास नक्सली सॉल्वर के साथ साथ हाईटेक चोरी करते हुए लोग पूरे बिहार में कल पकड़े गए हैं। इसका दूसरा चरण सात अक्टूबर को है। फिलहाल देखना है कि इस पूरे मामले में केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती बोर्ड पूरे मामले में अपना पक्ष क्या रख पाता है। सहयोगी श्याम के साथ मरगुब आलम, kashish news, PATNA.